गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स जैसा कि हम अपना चैप्टर कर रहे थे global manufacturing outsourcing and logistic decision जिसमें से हमने ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग और आउटसोर्सिंग कवर कर लिया था और एक पार्ट बचा था लॉजिस्टिक मैनेजमेंट या फिर हम बोल सकते हैं Global Supply Chain Management. हम बात करते हैं Global Supply Chain Management क्या होती है। Global Supply Chain Management एक ऐसी प्रोसेस होती है जो रॉ मटेरियल के प्रोक्योरमेंट से स्टार्ट होती है, इनिशिएट होती है और एंड होती है अल्टीमेट कस्टमर तक। तो जो Global Supply Chain Management है that is a vast process. क्यों? क्योंकि वो हमारी कहाँ से स्टार्ट हो रही है? सप्लायर से मटेरियल जो हम उठा रहे हैं, सप्लायर से रॉ मटेरियल लिया, फिर उसके बाद हमारा क्या क्या चीज़ें इसके अंदर दो और इंक्लूड हो जाती हैं। एक हो जाता है हमारा लॉजिस्टिक मैनेजमेंट और दूसरा हो जाता है मटेरियल मैनेजमेंट। लॉजिस्टिक मैनेजमेंट जो होता है या लॉजिस्टिक डिसीजन जो होते हैं वो होते हैं ट्रांसपोर्टेशन और वेयर हाउसिंग से रिलेटेड। वेयर इन्वेंट्री मैनेजमेंट के बारे में आप जानते ही हैं कि हमें कितनी क्वांटिटी में कितना मटेरियल कम से कम कॉस्ट पर अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में बनाकर चलना है। अब इंटरनेशनल Supply Chain Management की बात करें तो इंटरनेशनल Supply Chain Management तो और भी वास्ट हो जाएगी। क्यों वास्ट हो जाएगी? क्योंकि सप्लायर अलग कंट्री में, अलग कंट्री का होगा, कस्टमर आपके किसी और कंट्रीज़ के होंगे, आपका जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है वो कहीं और चल रही होगी। तो जो Global Supply Chain Management है उसे कंट्रोल करना थोड़ी सी डिफ़िकल्ट टास्क हो जाती है। तो Global Supply Chain Management क्या होगी? अ प्रोसेस विच स्टार्ट या which initiate with procurement of raw material from uh, supplier, then storage of raw material and components, फिर उसके बाद आ जाता है उसका मैन्युफैक्चरिंग। मैन्युफैक्चरिंग के बाद आपका जो फिनिश गुड बन गया उसे आप स्टोर करके रखेंगे वेयर हाउस में। ज़रूरी नहीं है कि जिस कंट्री में आप बना रहे हैं उधर ही आपने वेयर हाउस बनाए हुए हैं, हो सकता है वेयर हाउसेस भी आपके अलग अलग कंट्रीज़ में हो जहां आप अपने मटेरियल को स्टोर करके रखते हो, अपनी फिनिश गुड को स्टोर करके रखते हो। फिर उसके बाद डिस्ट्रीब्यूटर्स आ जाते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन चैनल जिसके अंदर फिजिकल डिस्ट्रीब्यूटर्स भी आ जाते हैं, होलसेलर, रिटेलर सब आ जाएंगे। और लास्ट में आ जाता है हमारा कस्टमर। कस्टमर हमारा फाइनल जो ये हो जाएगा, एंड हो जाएगा हमारा Supply Chain Management की प्रोसेस का। क्लियर? Supply Chain Management एक बहुत ही वास्ट टर्म है, अगर हम प्रैक्टिकली लगाकर चलें, जो कि सप्लायर से स्टार्ट होती है। ज़रूरी नहीं है हमारा सप्लायर एक ही हो, एक से ज़्यादा सप्लायर भी हो सकते हैं। क्लियर? और इंटरनेशनल Supply Chain Management और भी वास्ट हो जाएगा क्योंकि यहाँ सप्लायर भी अलग कंट्री के, मैन्युफैक्चरिंग हब भी आपके अलग अलग कंट्रीज में होंगे, मैन्युफैक्चरिंग प्लांट, वेयर हाउसेज आपके डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में और कस्टमर आपके अलग अलग कंट्रीज में फैले होंगे। तो Supply Chain Management को कंट्रोल करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। ये जो मैंने आपको प्रेस प्रोसेस बताई है ये मैंने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की बताई है। अब हम देखते हैं कि बाय चांस अगर हम सर्विस प्रोवाइडर हैं तो सप्लाई चेन कैसी होगी। अगर हम सर्विस प्रोवाइडर हैं, हमारा काम मैन्युफैक्चर करना नहीं, सिर्फ सर्विस प्रोवाइड करना है, तो उस टाइम पर हमारी कुछ स्टेप्स कट डाउन हो जाएँगे मैन्युफैक्चरिंग वाली प्रोसेस से। जैसे कि सबसे पहले सप्लायर तो आएगा आएगा। इक्विपमेंट को स्टोर किया जो सर्विस देने के लिए हमें इक्विपमेंट्स की नीड होगी, सर्विस प्रोवाइड की और लास्ट में वो सर्विस किसे दी? कस्टमर को। तो बहुत सारे स्टेप्स इसमें से कट डाउन हमारे हो गए हैं। ठीक है, इतना क्लियर। अब देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया, जो supply chain management है उसके अंदर दो चीज़ें इंक्लूड होती हैं, एक इंटरनेशनल लॉजिस्टिक मैनेजमेंट और लॉजिस्टिक मैनेजमेंट मैंने आपको बताया किस चीज़ से रिलेटेड होता है, दो चीज़ों से, क्या क्या, ट्रांसपोर्टेशन और वेयर हाउसिंग। यहाँ इंटरनेशनल वर्ड यूज़ हो गया है तो इंटरनेशनल मतलब अलग अलग कंट्रीज़ में आपके ट्रांसपोर्टेशन मीडियम भी होने चाहिए। जैसे इंटरनेशनली आपने एक कंट्री से दूसरी जगह पहुंचाना है माल, तो आप by air, by sea, by road भी आपका जा सकता है, तो वो आपने देखना है। पर थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि कस्टम क्लियरेंस और बहुत सारी क्लियरेंसेस भी आपको लेनी पड़ती हैं। उसके अलावा हो जाता है <clears throat> आपका इंटरनेशनल वेयर हाउसिंग कि जो आपके मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं वो अलग अलग कंट्रीज़ में हो सकते हैं, तो आपने उसी चीज़ को कंट्रोल करना ये टिपिकल टास्क हो जाती है। फिर आ जाता है हमारा international material management, material management या इन्वेंट्री मैनेजमेंट आप जानते ही हैं कितनी क्वांटिटी में आपने मटेरियल मेंटेन करके रखना है, कहाँ से मंगाना है, और राइट टाइम पे मिलेगा या नहीं, राइट कॉस्ट पे मिलेगा, राइट क्वालिटी का होना चाहिए, सब कुछ हमारा क्या हो जाएगा मटेरियल मैनेजमेंट। और इंटरनेशनल मतलब अलग अलग कंट्रीज़ को हमने इसके साथ में ऐड ऑन कर देना है। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक इसके अंदर बनता है और ये टू टू मार्क्स में भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, modern techniques in material management. एक एक उठाकर आपसे दो दो नंबर में जनरली पूछ ली जाती है। Modern techniques in material management भी बोल सकती हैं, लॉजिस्टिक मैनेजमेंट भी बोल सकते हैं, supply chain management in international business. कौन कौन सी हैं? सबसे पहले आता है हमारा just in time inventory system. Just in time, जब चाहिए तभी के तभी मटेरियल मंगाना, मतलब ये नहीं है कि हम रॉ मटेरियल पहले से मंगा के रखेंगे, स्टोर करके रखेंगे, बाद में मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, नहीं। अगर आज प्रोडक्शन होनी है तो आज के आज ही मटेरियल मंगवाना, ठीक है। तो वो हो जाता है आपका जस्ट इन टाइम। और इससे फ़ायदा क्या होता है इससे कंपनी का? इससे कंपनी की दो तरह की कॉस्ट बचती है जो हमारी दोनों मटेरियल से रिलेटेड होती हैं, स्टोरेज कॉस्ट भी बचती है और कैरिंग कॉस्ट भी बचती है। मतलब जैसे ही हमें मटेरियल की ज़रूरत है साथ ही साथ मटेरियल मंगाना, ये आजकल बहुत ही चलन में है ये सिस्टम, जिससे कंपनी को ना तो वेयर हाउस रखने पड़ते हैं, ना ही कंपनी को स्टोरेज की कोई कॉस्ट बेयर करनी पड़ रही है, ना उसे बार बार मटेरियल मंगाना है। जब मंगाना है, जिस दिन बनाना है उस दिन मटेरियल पहुंचेगा, काम खत्म। और ये उस वहाँ पॉसिबल है जहाँ आपकी सप्लाई स्मूथली चले। क्लियर? नेक्स्ट आता है electronic data interchange. Electronic data interchange क्या होगा?
यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक लिंक हो जाते हैं। कौन कौन इलेक्ट्रॉनिक लिंक हो जाते हैं? हमारे सप्लायर, मैन्युफैक्चरर, कस्टमर और बाकी जो भी हमारी एंसिलरी यूनिट्स होंगी। ठीक है, ये जो सिस्टम होता है हमारा, जो डॉक्यूमेंट्स की प्रोसेसिंग में स्पीडली डॉक्यूमेंट एक जगह से दूसरी जगह भेजना है उस चीज़ में हेल्प करता है। जैसे कि रॉ मटेरियल के लिए हमें ऑर्डर भेजना है तो हमने फटाफट इलेक्ट्रॉनिक डाटा इंटरचेंज मतलब अपना इंटरनेट यूज़ किया और साथ के साथ हमने ऑर्डर सेंड कर दिया, चाहे दूसरी कंट्री में भी है। कस्टम क्लियरेंस में हेल्प करता है, कस्टमर तक फास्ट डिलीवरी करने में प्रोडक्ट की हेल्प करता है, सप्लायर से मटेरियल मंगाने में हेल्प करता है। तो ये क्या है, हमारा सारे का सारा काम क्या हो जाता है यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक, मतलब जो भी हमने डाटा या पेपर्स एक जगह से दूसरी जगह भेजने हैं वो फिजिकली मोड की जगह हम कौन सा मोड यूज़ कर रहे हैं वहाँ पर, इलेक्ट्रॉनिक मोड। नेक्स्ट आता है material requirement planning. Material requirement planning क्या होता है, एक सॉफ्टवेयर होता है मटेरियल रिक्वायरमेंट प्लानिंग। ये क्या करता है, ये जो होता है बिजनेस के अलग-अलग पार्ट्स से जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए होती है उसे लिंक, लिंक करके इंफॉर्मेशन फ्लो का काम करता है। जैसे कि कितना हमें रॉ मटेरियल की डिमांड होगी, प्रोडक्शन के लिए हमें कौन-कौन से कंपोनेंट्स की ज़रूरत होगी और कब-कब हमारी प्रोडक्शन होनी है, मतलब पूरे का पूरा रिसोर्सेज को प्लान करना, कितना मटेरियल है, कितने की ज़रूरत होने वाली है, कितना हमारा मार्केट में सेल होने वाला है, उसकी पूरी जानकारी इस सॉफ्टवेयर में रिकॉर्ड होती है। आजकल के टाइम पे इस सॉफ्टवेयर को ईआरपी के नाम से जाना जाता है। आप सीखते भी हैं कंपनीज में बड़ा काम करता है इंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग। तो उसके अंदर हर कोई चीज़ आपकी रिकॉर्डेड होती है, आपके कौन-कौन से प्रोडक्ट हैं, स्टोर में आपका कितना मटेरियल पड़ा हुआ है, कितनी सेल हो चुकी है, एक एक चीज़ का आपका रिकॉर्ड होता है, परचेज कितनी हो गई है। तो ये क्या है, एक सॉफ्टवेयर जो जनरली आजकल हर कंपनी यूज़ कर रही है। नेक्स्ट आता है radio frequency identity. Radio frequency identity क्या होती है, इलेक्ट्रॉनिक टैग होती है। एक इलेक्ट्रॉनिक टैग होता है छोटा सा, जिसके अंदर प्रोडक्ट की लोकेशन, क्वांटिटी, ओरिजिन से रिलेटेड सारी की सारी इंफॉर्मेशन स्टोर होती है। क्या बोला मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिटी एक इलेक्ट्रॉनिक टैग होगा जिसमें प्रोडक्ट की लोकेशन, क्वांटिटी और ओरिजिन के बारे में हर एक इंफॉर्मेशन स्टोर होगी। एक इलेक्ट्रॉनिक कार्ड रीडर उस इंफॉर्मेशन को स्कैन कर सकेगा, जिससे पता चल, और वो स्कैन कैसे करेगा, थ्रू रेडियो वेव्स। और ये जो इलेक्ट्रॉनिक कार्ड रीडर है, ज़रूरी नहीं है कि आपको जो आपका टैग है उसके बहुत नज़दीक लेकर आना है, वो दूर से भी उसकी इंफॉर्मेशन कैप्चर कर लेगा।
जैसे कि आप <clears throat> ये रिलायंस स्मार्ट वगैरह जाते हो तो आपकी बिलिंग होती है प्रोडक्ट्स की, तो वो क्या करते हैं, स्कैन ही तो करते हैं, स्कैन करते हैं, उनके पास प्राइस आ जाता है कितना कितना प्राइस है। तो ये एक तरह से ये हमारा क्या है वहाँ पर वही लगा हुआ है, टैग ही लगा हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक टैग। आजकल फास्ट टैग वाला सिस्टम है कि गाड़ी के ऊपर टैग लगा लिया, ऊपर से स्कैन होता है तो वो सारी इन्फॉर्मेशन स्कैन हो जाती है। इसी तरीके से हर प्रोडक्ट के ऊपर भी उसका ओरिजिन क्या है, क्या उसका ओरिजिन क्या है, कब उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट, उसका प्राइस, सब कुछ, उसकी लोकेशन, सब कुछ उसके अंदर स्टोर होता है। अगर देखा जाए आजकल एयरपोर्ट्स पर भी यूज़ हो जाता है, बाई चांस किसी का लगेज खो जाए, उनके ऊपर टैग लगा होता है तो वो इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि आपका सामान कहाँ पहुँच गया है, किसके हाथ में चला गया है। नेक्स्ट पॉइंट है linkage between supplier and manufacturer. ये तो बहुत सिंपल सा है कि यहाँ पर आप क्या है, अलग अलग जगह आपके सप्लायर्स फैले हुए हैं, अलग अलग जगह मैन्युफैक्चरर्स हैं, तो उन दोनों का लिंकेज कैसे होगा सप्लायर्स और मैन्युफैक्चरर का? सिंपल आईटी मॉडल्स यूज़ करते हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जो मॉडल्स अवेलेबल हैं उन्हें यूज़ करेंगे और उसके थ्रू सप्लायर और मैन्युफैक्चरिंग के मैन्युफैक्चरर के बीच इंफॉर्मेशन का फ्लो स्मूथली होता जाएगा। लास्ट हम बात करें e commerce, electronic commerce. Electronic commerce क्या हो गया, यहाँ भी हम क्या कर रहे हैं, इंटरनेट का यूज़ कर रहे हैं Global Supply Chain Management को मैनेज करने के लिए। यहाँ ई कॉमर्स के अंदर क्या होता है, इंटरनेट को यूज़ करके हम सप्लायर को लिंक करते हैं मैन्युफैक्चरर के साथ और मैन्युफैक्चरर को लिंक करते हैं कस्टमर के साथ। तो ई कॉमर्स के ज़रिए सप्लायर और मैन्युफैक सप्लायर, मैन्युफैक्चरर और जो कस्टमर होते हैं वो इंटरलिंक हो जाते हैं और इंफॉर्मेशन का जो फ्लो होता है वो क्विक हो जाता है और टाइम की वेस्टेज यहाँ पर कम होती है। आई होप आप लोगों को क्लियर हुआ होगा ये चैप्टर जो global supply chain, global manufacturing, outsourcing and logistic decision इतना ही था और आज हमारा ये चैप्टर यहीं फिनिश होता है। इसके साथ ही आपकी कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट डाल के या फिर व्हाट्सएप ग्रुप पर भी पूछ सकते हैं। Thank you so much.